फ्रेंड्स, मैंने लिया है एक कप soyabean granules. Granules को हम पानी में बॉयल करेंगे। एक कप soyabean granules को पानी में बॉयल करना है। फिर हम इसको छान के थोड़ा सा पानी निचोड़ लेंगे। जब ये बॉयल हो जाएंगी तो फिर हम इसको छान के थोड़ा पानी निचोड़ लेंगे। अब हम एक पैन लेंगे, इसमें आधा कप बेसन है। ये बेसन को भून लेंगे। लो गैस पे चलाते हुए बेसन को भून लें जब तक बेसन लाल नहीं हो जाता। चलाते हुए लगातार लो गैस पे ऐसे कम आग पे चलाते हुए भून लें बेसन को। बेसन कच्चा नहीं होगा तो हमारी कटलेट्स में टेस्ट अच्छा आ जाएगा। तो मैंने ये छान ली थी soyabean granules और इसका थोड़ा पानी निचोड़ लिया था, पूरा नहीं, थोड़ा पानी निचोड़ा था। अब हम ब्लेंडिंग जग लेंगे और इसमें soyabean granules को दरदरा पीस लेंगे। तो सारी ये soyabean granules इसमें डाल दें और इसे दरदरा पीसें, चलाएं कुछ सेकंड के लिए जग को, फिर बंद करें, कुछ सेकंड के लिए चलाएं, फिर बंद करें। हमें थोड़ा ही इसे पीसना है, ज़्यादा नहीं। तो अब हम इसे पीस लेते हैं। पीस मैंने इसे पीस लिया और ये मिक्सचर निकाल लिया। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा प्याज, एक हरी मिर्च। soyabean को मैंने पीस लिया। अब हम इसमें कटा हुआ एक छोटा प्याज और एक हरी मिर्च डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हस्बे ज़ायका नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी। सारे मसाले हम इसमें soyabean में डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप भुना हुआ बेसन, जो हमने बेसन लिया था। अगर आपका मिक्सचर फिर भी थोड़ा गीला हो, soyabean आपको गीली लगे, तो फिर आप इसमें ब्रेड क्रम्स डाल दें या चाहें तो थोड़ा और भून के बेसन इसमें डाल दें। मेरा ये परफेक्ट बना था। ये देखें, मैंने इसे मिक्स कर रही हूँ तो ये अच्छे से बाइंड हो रहा है, तो ये अच्छे से जुड़ रहा है और इससे कटलेट्स भी बनेंगी। तो अगर आपका मिक्सचर गीला हो तो थोड़े ब्रेड क्रम्स डाल दें या फिर मैदा को भून के और बेसन को भून के इसमें डाल दें। तो ये देखें कटलेट्स बन रही हैं। तो इसी तरह हम सारी कटलेट्स बना लेंगे। ये देखें सारी कटलेट्स बना लें। मैं फिर बोलती हूँ, अगर आपको ये कटलेट्स ना बने तो थोड़ा भून के और बेसन ऐड कर दें या फिर ब्रेड क्रम्स ऐड कर दें या फिर मैदा, कॉर्नफ्लोर जो भी आपको लगे वो आप ऐड कर दें। जब कटलेट्स बन जाएं तो फिर स्टॉप कर दें, थोड़ा थोड़ा करके डालें। जब कटलेट्स बन जाएं तो फिर वहाँ पे रोक दें। तो ये देखें मैंने तेल गरम करने के लिए रखा है और सारी कटलेट्स ये मैंने इस तरीके से बना ली और तेल गरम करने के लिए रखा है।
सारी चाप बना लें इस तरीके से। शेप आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी दे सकते हैं, छोटी बड़ी भी आप अपने हिसाब से बना लें। तेल गरम है और मीडियम फ्लेम पे हम इसे सुनहरी रंग आने तक पका लेंगे। सारी चीज़ें पकी हुई हैं, बस हमें इसे रंग देना है, कलर देना है। बेसन भी भुना हुआ है, soyabean भी बॉयल की हुई है, तो थोड़ा तेल में भून लेंगे। इससे मसाले वगैरह अच्छे से पक जाएंगे और बेसन की वजह से अच्छा कलर आ जाएगा। थोड़ी देर के बाद इसे पलटें, दोनों साइडों से सुनहरी रंग आने तक पका लें, या जब तक ऐसा रंग नहीं आ जाता। तो ये देखें, उल्टी करके दिखा देती हूँ, दोनों साइडों से ये पक गई हैं। तो अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं। सारी cutlets प्लेट में निकाल दें। आप चाहें तो टिश्यू पेपर पे भी निकाल सकते हैं या किसी स्ट्रेनर पे निकाल दें। तो ये मैंने सारी cutlets एक एक करके निकाल दी और जो बाकी जो बची हुई हैं cutlets वो भी हम फ्राई कर लेते हैं इसी तेल में। तो अब हम दूसरी cutlet डालते हैं। मीडियम फ्लेम पे फ्राई करें, तेल ना ज़्यादा हाई पे करें ना कम पे करें और इसे पकने देंगे हम। तो ये देखें हमारी cutlets बन गई, तैयार है। Thank you for watching. Your views matters a lot. Thank.